हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Study Sirji में। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूजीसी के फाइनल फैसले आने पर, जी गाइस, यूजीसी का फाइनल छात्रों को लेकर के जो फैसला है कि फाइनल ईयर के छात्रों को हम पूरी तरीके से एग्जाम कराएंगे, ऐसे में सुप्रीम कोर्ट में पूरी तरीके से याचिका दायर की गई है, तो उसका उसी की आज सुनवाई होने वाली है। जैसा कि आपको बता दें, मीटिंग स्टार्ट हो गई पूरी तरीके से। मीटिंग स्टार्ट होने के पहले की क्या न्यूज़ है आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट ने यूजीसी के दिशा निर्देश के खिलाफ आज सुनवाई की, क्योंकि छात्रों ने अंतिम वर्ष की परीक्षाओं के परिपत्र का विरोध किया है। तो गाइस, वीडियो डिटेल में बात करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक ही निवेदन, अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, जिससे कि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए देखते हैं क्या है पूरी बात। गाइस, सर्वोच्च न्यायालय ने सोमवार, जैसा कि आज यूजीसी की दिशा निर्देश को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई करने के लिए तैयार है, जिसने विश्वविद्यालय को अपनी अंतिम वर्ष की परीक्षाएं 30 सितंबर तक आयोजित करना अनिवार्य कर दिया था। जी गाइस, अनिवार्य अनिवार्य कर दिया था। ऐसे में देखिए कि आज की डेट में क्या फैसला होने वाला है। हालांकि मीटिंग स्टार्ट हो गई है, इससे पहले यहाँ पर गाइस 6 जुलाई होना चाहिए था, 7 जुलाई दिखा हुआ है। हालांकि 6 जुलाई को यूजीसी ने सभी अंतिम वर्ष के परीक्षा अंतिम वर्ष परीक्षा की बात कही थी। छात्रों को अनिवार्य रूप से परीक्षा सितंबर 2020 तक अंत लाइन अंत तक ऑफलाइन या ऑनलाइन मोड में आयोजित करवाने का पूरी तरीके से यूजीसी ने गाइडलाइन जारी दे दिया था। आपको बता दें, ये आज की डेट की देख पा रहा हूँ, इंडिया टीवी इंडिया टीवी की न्यूज़ डेस्क के रिपोर्ट आ रही 27 जुलाई लगभग 11:30 बजे की न्यूज़ अपडेट है। तो आपको बता दें कि मीटिंग आपकी लगभग 10:30 से ही स्टार्ट हो गई है, लेकिन अब ऐसे में अभी फैसला आना बाकी है। फिलहाल आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट सोमवार को यूजीसी के दिशा निर्देश को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई करने के लिए तैयार है। आज अभी जो भी फैसला आएगा हम पूरी तरीके से आपको लेटेस्ट अपडेट जरूर लाएंगे। फिलहाल आपको बता दें कि हमें तो नहीं लगता कि यूजीसी की बात पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट मान लेगी, क्योंकि पूरी तरीके से एग्ज़ाम में अभी कोई सिचुएशन ही नहीं, कंडीशन ही नहीं क्रिएट हो रही कि एग्ज़ाम पूरी तरीके से कराया जाए। फिलहाल आपको बता दें कि नई डेट हमारे हिसाब से कोई नई डेट हो सकता है यूजीसी अपना या सुप्रीम कोर्ट अपनी कोई नई डेट जारी कर देगा। क्यों? क्योंकि आज के मसले में हमें नहीं लगता पूरी तरीके से समझौता या जो भी है वो गाइडलाइन न्यू तरीके से जारी की जाएगी। फिलहाल आपको बता दें कि जो भी सिलसिला है, जो भी मसला है, इस पर काफ़ी लंबी बहस होने वाली है, उसके बाद ही ये जाके न्याय न्याय देगा। और आपको बता दें, अभी सुप्रीम कोर्ट अगर आज डिक्लेयर कर देगा 30 को आना है जो है Bombay high court, Delhi high court को, और 31 को आना है बॉम्बे हाई कोर्ट को, तो ऐसे में हमें लगता है कि सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला 4 अगस्त तक जो है डिले कर सकता है। फिलहाल अभी हम कुछ नहीं कर सकते, हम बस एक अमूमन आपको डेट बता रहे हैं। याचिकाओं पर शीर्ष अदालत के तीस जी गाइस, याचिकाओं पर तीस याचिकाओं पर शीर्ष अदालत के 3 न्यायाधीशों की पीठ द्वारा सुनवाई की जाएगी, जिसमें जस्टिस शामिल है अशोक भूषण, आर सुभाष रेड्डी और एम आर शाह। भारत के कई विश्वविद्यालयों में 31 छात्रों द्वारा याचिका दायर की गई थी। छात्रों ने अपनी याचिका में यूजीसी के दिशा निर्देश को मनवाने के ढंग मनवाने ढंग से चुनौती दी थी, क्योंकि आपको बता दें कि कोविड 19 का कहर या कोविड 19 महामारी के बीच परीक्षा में बैठने के लिए मजबूर करेगा। ये छात्रों का कहना था कि यूजीसी हम पे जो है पूरी तरीके से इतना तंज कस रही है या उसकी जो गाइडलाइन है छात्रों को अपने अपने तरीके से मनमाना करवा रही है। फिलहाल आपको बता दें इससे पहले 6 जुलाई यहाँ होना चाहिए था, 7 जुलाई लिखा हुआ है। 6 जुलाई को यूजीसी ने कहा था कि अंतिम वर्ष के छात्रों के लिए अंतिम परीक्षा सितंबर 2020 के अंत तक अनिवार्य रूप से ऑफलाइन या ऑनलाइन आयोजित की जानी चाहिए। एक नए यूजीसी के निर्देश के तहत यदि कोई छात्र परीक्षाओं के, परीक्षाओं के लिए उपस्थिति नहीं हो पाता तो उसे बाद में परीक्षा द्वारा एक विशेष परीक्षा के लिए उपस्थित होना अवसर दिया जाएगा। यहाँ पर कई कंडीशन जो है यूजीसी से रखा था, अगर आप परीक्षा में शामिल नहीं हो पाते हैं तो आप बाद में परीक्षा में बैठ सकते हैं। ऑफलाइन, ऑनलाइन या दोनों मोड तरीके से आप किसी में जिसमें सूटेबल समझे, जिसकी व्यवस्था आपके पास हो वो उस फॉर्म में आप एग्जाम दे सकते हैं। फाइनल ईयर के सभी छात्रों को लेकर के ये गाइडलाइन जारी की गई थी। यूजीसी ने सभी आदेशों का उल्लंघन करने के खिलाफ चेतावनी दी थी, कहा था कि इस फैसले को नहीं मानने से छात्रों को भविष्य में खतरा पड़ सकता है, पड़ जाएगा। जी गाइस, तो आपको पूरी तरीके से खतरा हो सकता है फाइनल ईयर के छात्रों को लेकर के ये बात है। जब युवा सेना जैसे याचिकाकर्ताओं ने यूजीसी से व्यक्तिगत राज्य सरकारों को उम्मीदवार के पिछले प्रदर्शन के आधार पर अंतिम वर्ष के छात्रों को उत्तीर्ण करने की मांग की, ऐसे में यूजीसी ने कहा कि हम छात्रों की शैक्षणिक गुणवत्ता और उनकी जो है जो भी फाइनल ईयर की डिग्री है उसको हम प्रमोशन का दे करके या कोविड नाइन्टीन का ठप्पा लगवा करके हम उनको लाइफ टाइम के लिए जो है इस कोविड कहर को नहीं दिखाना चाहते या उनकी मार्कशीट पर ये नहीं बताना चाहते, क्योंकि फ्यूचर में अगर वो कहीं जाते हैं तो उनके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। फिलहाल बता दें यूजीसी ने कोविड नाइन्टीन स्वास्थ्य संकट के बीच परीक्षा आयोजित करना अनिवार्य नहीं है। याचिकाकर्ताओं ने मांग की है कि जो कोविड का कहर है ऐसे में हम बिल्कुल नहीं अस्वस्थ हैं एग्ज़ाम देने को लेकर के, लेकिन यूजीसी का एक ही फैसला है कि फाइनल ईयर के छात्रों का एग्ज़ाम हो, बाकी सबको प्रमोट किया जाए। फाइनल पॉइंट अगर बात करें तो यूजीसी ने परीक्षा आयोजित करने का निर्णय मानव संसाधन विकास मंत्रालय से परामर्श के बाद लिया था। यूजीसी के साथ साथ कहीं ना कहीं एचआरडी मंत्री हैं, एचआरडी मंत्री के साथ साथ कहीं ना कहीं गृह मंत्री हैं और गृह मंत्री के साथ साथ कहीं ना कहीं मोदी जी हैं या नीति आयोग के अध्यक्ष हैं, इस समय आपके प्रधानमंत्री जी हैं। तो ऐसे में देखना है कि इन चारों की जो चौकड़ी है कितने हद तक सुप्रीम कोर्ट को भी मजबूर कर पाएगी या फिर सुप्रीम कोर्ट नई डेट देगा। आज जैसा कि आप सभी को बता दें प्लानिंग पूरी हो गई है फाइनल ईयर के छात्रों को लेकर के, काफ़ी हद तक जो है काफ़ी यूनिवर्सिटियाँ तैयारी भी कर ली हैं। ऐसे में आज फाइनल फैसला आना बाकी है। जैसा कि आप सभी को पता है अभी जो जैसे ही फैसला आएगा मैं आप तक ज़रूर लेटेस्ट अपडेट लेकर आऊँगा। फिलहाल आज की डेट का लेटेस्ट अपडेट आपको बता दें कि लगभग साढ़े ग्यारह की ये न्यूज़ है कि सुनवाई स्टार्ट हो गई है। इंडिया टीवी के द्वारा जो भी गाइडलाइन आएगी या फिर किसी भी न्यूज़ चैनल के द्वारा हम तुरंत आप तक जो है नोटिस लेके आएंगे। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। नए वीडियो का वेट करिए, नए यूजीसी के गाइडलाइन का।
हमें तो नहीं लगता आज डिक्लेयर कर देगा फैसला, अगर कर देती है तो सारे छात्रों को बहुत बहुत बधाई। क्यों? क्योंकि अगर प्रमोशन आपको दे देती है तो आपकी जो अटकलें अभी तक है वो पूरी तरीके से एक बात करें तो खारिज हो जाएगी और ऐसे में आप पूरी तरीके से आश्वस्त हो जाएंगे। फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के छात्रों के साथ साथ आप भी स्वतंत्र हो जाएंगे। फिलहाल अभी फैसला बाकी है, जैसे आएगी नोटिस न्यूज़ हम आप तक जरूर लेके आएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। चलते चलते आप सभी से एक बार फिर से रिक्वेस्ट, अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑलरेडी जुड़े हुए हैं तो आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। और लास्ट में आप जो है जी गाइस, लास्ट तक आपका वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद और आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। आप ज़रूर कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा और कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन किसी भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड आप चाहते हैं तो हमें कमेंट ज़रूर करिए। हम कमेंट के जरिए या वीडियो के जरिए आप तक इन्फॉर्मेशन ज़रूर लेके आएंगे। तो thank you last तक वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।